Hello friends, welcome to my YouTube channel study board plus with Prashant. तो फ्रेंड्स, आज की video में हम बात करने वाले हैं why earthing pin is bigger and thicker. Friends, आपने हमेशा ही नोटिस किया होगा जो प्लग टॉप होता है उसमें तीन पिन होती हैं। जो ऊपर वाली पिन होती है हमेशा इन दोनों पिन के कंपैरिजन में मोटी और लंबी होती है। तो इसका क्या रीजन होता है फ्रेंड्स? फ्रेंड्स, इसके तीन रीजन होते हैं और अगर आपसे कोई इंटरव्यू में पूछता है और आप तीनों रीजन बताते हैं तो इंटरव्यू में एक अच्छा इंप्रेशन बनता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको तीनों रीजन बताने वाला हूं कि क्यों ये जो पिन होती है इन दोनों पिन के कंपेरिजन में मोटी और लंबी होती है। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा what is earthing और हम earthing क्यों करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तीन पिन होती हैं, ऊपर वाली जो मोटी पिन होती है और नीचे वाली जो छोटी पिन होती है दो। इस ऊपर वाली पिन को हम बोलते हैं Earthing Pin और एक होती है आपकी फेज वाली पिन, एक होती है न्यूट्रल पिन। तो फ्रेंड्स, इसको अच्छे से समझने के लिए एक सिस्टम लेते हैं। मान के चलिए फ्रेंड्स, कोई ट्रांसफार्मर के थ्रू इलेक्ट्रिक सप्लाई हमारी आ रही है जिसमें एक फेज वायर होगा, ये रेड से मैंने फेज वायर इंडिकेट किया हुआ है और ब्लैक से मैंने न्यूट्रल वायर इंडिकेट किया हुआ है। ये सप्लाई हम कोई भी इलेक्ट्रिकल लोड को दे रहे हैं। मान के चलिए इलेक्ट्रिकल लोड हमारी इंडक्शन मोटर है, सिंगल फेज इंडक्शन मोटर, ये मान लीजिए आपकी सिंगल फेज इंडक्शन मोटर है। तो जो फेज वाला वायर होगा वो आपके टर्मिनल बॉक्स के अंदर कनेक्ट होगा। सिमिलरली आपका न्यूट्रल वाला वायर भी टर्मिनल बॉक्स के अंदर कनेक्ट हो जाएगा। लेकिन जो ये earthing वाला पॉइंट होता है, ये earthing वाला पॉइंट आपका डायरेक्ट मोटर की बॉडी से कनेक्ट होता है। इस पॉइंट को हम बोलते हैं, मतलब जहां भी मोटर की मेटल बॉडी से कनेक्ट होगा उस पॉइंट पे डायरेक्ट earthing मिलती है। तो फ्रेंड्स, मान के चलिए ये ग्राउंड है और इस कंडीशन में हमने earthing नहीं दी हुई है, बस केवल earthing का पॉइंट है हमारे पास। जैसे ही आप टच करते हैं, मान के चलिए इस मोटर पे कोई लीकेज करंट है तो आपको शॉक लग जाएगा। लेकिन अगर मैं क्या करूं, यहां से मोटर की बॉडी से earthing पे कनेक्शन कर दें ग्राउंड पे, उस कंडीशन में अगर इससे कोई पहले से फॉल्ट करंट है और आप टच करेंगे इसको तो क्या होगा, करंट आपकी बॉडी में नहीं आके डायरेक्ट करंट यहां से ग्राउंड पे पहुंच जाएगा, क्योंकि जो ग्राउंड का पोटेंशियल जीरो, जीरो होता है। इसलिए हम earthing करते हैं। अगर हम डेफिनेशन की बात करें, the process of transferring the immediate discharge, मतलब लीकेज करंट या फॉल्ट करंट या fault current of electric energy directly to earth, मतलब ग्राउंड पे, is called as earthing. किसके थ्रू ट्रांसफर करेंगे? बाय low resistance path, जो ये मोटी वाली पिन है। ये आपका होता है earthing. आइए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं जो हमारी मेन कॉन्सेप्ट है आज की video का, जो earthing pin मोटी क्यों होती है। तो सबसे पहला जो इसका रीजन होता है वो होता है आपका सेफ्टी के लिए। फ्रेंड्स, जैसे ही आप इस प्लग को कनेक्ट करते हो, आप देख पा रहे हैं ये लंबी है इन दोनों कंपैरिजन में, पिन ये वाली पिन लंबी है। तो जैसे ही हम इसको प्लग में कनेक्ट करेंगे, मान के चलिए प्लग में इसको कनेक्ट कर रहा हूं, तो सबसे पहले जो पिन कनेक्ट होगी वो earthing वाली होगी। इस कंडीशन में मान के चलिए आपकी मोटर पहले से ही फॉल्टी है, मतलब जो आपका फेज वाला वायर मोटर की बॉडी से कनेक्ट है, और जैसे ही आप इसको कनेक्ट करेंगे तो सबसे पहले earthing कनेक्ट हो जाएगी। इस कंडीशन में जो भी फॉल्ट करंट होगा वो नीचे आ जाएगा ग्राउंड पे और हमें सेफ्टी मिल जाएगी। अगर हम टच करेंगे तो शॉक नहीं मिलेगा। सिमिलरली जब ये कनेक्ट होने के बाद आप इसे निकालेंगे तो सबसे पहले ये दोनों छोटे हैं तो ये वाले पिन डिस्कनेक्ट होंगे, उसके बाद लास्ट में earthing कनेक्ट होगी। तो दोनों कंडीशन में हमें सेफ्टी प्रोवाइड हो जाएगी इस लंबी पिन के कारण। जो सेकंड रीजन है फ्रेंड्स, वो भी एक तरह से सेफ्टी के लिए ही होता है और प्लस फिजिकल अपीयरेंसेस।
Physical appearance. इसका क्या रीजन है फ्रेंड्स, मान के चलिए ये पिन हमारी लंबी तो है, लेकिन जो इस पिन का साइज है लंबी के बाद अगर पतला ही होता, मान के चलिए तीनों एक ही साइज की होती, ये लेंथ लंबी होती, तो मान के चलिए अगर छोटे बच्चे होते हैं या फिर जो लोग इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड से नहीं है, इस पिन को गलती से फेज वाले में घुसा देंगे, उस कंडीशन में क्या हो जाएगा, सारा करंट earthing के थ्रू मेटल जो भी हमारा इलेक्ट्रिक लोड है, अगर मोटर है या कूलर है, उसकी बॉडी पे आ जाएगा, तो मोटर भी डैमेज हो सकती है और आपको करंट भी लग सकता है। इसीलिए हम इसे थोड़ा मोटा बनाते हैं एज कंपेयर टू फेज और न्यूट्रल पिन। ये आपकी जो है नॉन टेक्निकल रीजन है। जो थर्ड रीजन है वो बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है और इस रीजन को टेक्निकल रीजन है, ये आपको हमेशा इंटरव्यू में बताना है। एक फॉर्मूला होता है R equals to rho L upon A. ये ट्वेल्थ क्लास में आपने जरूर पढ़ा होगा रेजिस्टेंस का फॉर्मूला ओम्स लॉ के थ्रू। तो आप यहां से देख पा रहे हैं resistance is inversely proportional to area. जैसे कि ये पिन आपकी मोटी है और लंबी भी है तो इसका एरिया ज्यादा होगा, और अगर एरिया ज्यादा होगा तो रेजिस्टेंस कम होगा। और आपको पता है करंट कौन सा पाथ फॉलो करता है, जो लो रेजिस्टेंस पाथ होता है। और earthing Pin जो मोटी है इसका रेजिस्टेंस लो होगा और पोटेंशियल ग्राउंड का जीरो है, तो जो अगर पहले से इसके ऊपर फॉल्ट करंट या फिर लीकेज करंट अवेलेबल होगा वो डायरेक्ट ग्राउंड पे पहुंच जाएगा। तो फ्रेंड्स ये तीन रीजन थे earthing Pin मोटी और लंबी। फ्रेंड्स मैंने तीनों रीजन आपको बता दिए हैं earthing Pin मोटे और लंबी होने के लिए। तो अगर आपको Video अच्छी लगी तो LIKE कीजिए फ्रेंड्स, और Video को ज़्यादा से ज़्यादा SHARE कीजिए। और इसके बाद भी अगर आपकी कोई क्वेरीज है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। And friends please don't forget to subscribe my channel. Thank you.